हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से नए एक वीडियो में, जिसका शीर्षक है यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस, जो कि आपका BA 2nd year 3rdsem का question paper है। यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दो तरीके से दिए जाएंगे, तो दोनों ही question paper मैं एक वीडियो में डाल रही हूँ ताकि आपको पूरी पूरी हेल्प मिले। यहाँ पे आप हर तरह के क्वेश्चंस जो भी देखेंगे तो उनके ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलेंगे, यानी ऑप्शनल हर एक क्वेश्चन आता है, तो यहाँ पे आपको किसी भी एक एरिया को अच्छे से लर्न कर लेना है ताकि कहीं भी ऑप्शन आए तो आप उसके लिए पहले से प्रिपेयर रहें। अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस का आपका ऑप्शन नंबर यहाँ 2 और इसका पेपर का नाम जो है इंडियन पॉलिटिकल थिंकर 1 पार्ट 1 है, थर्ड सेमेस्टर है, 3 घंटे का 80 मार्क्स का question paper आपका, जिसमें कि आपको ऑप्शनल देखने को मिलेंगे, साथ में हर एक इकाई से आप एक कर सकते हो कोई भी। 5 क्वेश्चन का यहाँ पे आपका जो पैटर्न है तो इसको फॉलो कीजिएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं पहला क्वेश्चन यूनिट 1 से है। यूनिट 1 जैसे कि जितनी यूनिट है सब में दो दो ऑप्शन है सिवाय पांचवें यूनिट को छोड़कर। तो पहली यूनिट में आप देख सकते हैं राजा राम मोहन राय के सामाजिक और राजनीतिक विचारों का जो है वर्णन या विवेचना कीजिए। 16 नंबर का क्वेश्चन है। थोड़ा सा यहाँ पे इनका जीवन परिचय देने के बाद आप इसको डायरेक्ट सामाजिक और राजनीतिक विचारों में दो तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, यानी हाफ हाफ में। इसके ऑप्शन में दूसरा है, ऑप्शन नहीं है लेकिन इसमें से आप चूज कर सकते हो। स्वामी दयानंद के सामाजिक विचारों की व्याख्या कीजिए, सिर्फ सामाजिक विचार, विचार साथ में इनका थोड़ा सा आपको करेक्टर जो है बताना है, यानी कि इनका जीवन परिचय लिखना थोड़ा सा, एजुकेशन वगैरह इनकी। अब यूनिट 2 में देखिए दादा भाई नौरोजी के धन की निकासी के सिद्धांत की व्याख्या, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप अच्छे से लर्न कर कीजिएगा। फोर्थ क्वेश्चन है भारतीय राजनीतिक चिंतन की गोपाल कृष्ण गोखले के योगदान का वर्णन कीजिए, इसके ऑप्शन में है। थर्ड यूनिट से देखिए स्वामी विवेकानंद के सामाजिक और राजनैतिक दर्शन की व्याख्या कीजिए, यानी दो तरीके का ये भी क्वेश्चन आपको 8-8 नंबर के हिसाब से अटेम्प्ट करना है। इसके, अ, ऑप्शन में 6 है अरविंद के राजनैतिक विचारों के आध्यात्मिक तथा दार्शनिक आधारों का विवेचन कीजिए, यानी वर्णन कीजिए। इनमें से भी आपको ये कर सकते हो। सेवन्थ क्वेश्चन यूनिट 4 से लाला लाजपत राय के राजनैतिक दर्शन का वर्णन कीजिए, और इसी के ऑप्शन में इन्हीं का क्वेश्चन है स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यानी इनमें से दो में से कोई एक आप मिक्सअप भी लिख सकते हो दोनों क्वेश्चन में से, लेकिन क्वेश्चन नंबर डाल दीजिएगा सिर्फ उससे। सभी क्वेश्चंस की वीडियो मैंने बना रखी है तो आप वहां से इनको देख के लर्न कर सकते हैं। एक अच्छा इम्प्रेसिव आंसर जो है वहाँ पे लिखा हुआ है, आपको फुली वहाँ पे मिलेगा। अब यहाँ पे यूनिट 1 जो आपकी है, यहाँ पे हर एक क्वेश्चन दो दो नंबर का है, 8 क्वेश्चन इसमें से आपको करने हैं। ये वन वर्ड वन सेंटेंस पे निर्भर करते हैं।
जैसे कि पहला क्वेश्चन इसमें है, जमींदारी व्यवस्था पर राजा राम मोहन राय के विचारों का मूल्यांकन कीजिए। दो नंबर का क्वेश्चन यानी एक से डेढ़ लाइन। दूसरा है, अस्पृश्यता पर स्वामी दयानंद के विचारों का वर्णन, यानी ये क्या समझते थे छुआछूत के बारे में। तीसरा, दादा भाई नौरोजी के राजनीतिक चिंतन पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। देखिए इनमें से आप फ़ायदा क्या उठा सकते हो, मैं आपको ट्रिक बताती हूँ, आपको पता भी होगा, फिर मैं एक बार रिपीट कर देती हूँ। जो क्वेश्चन आपके बड़े हैं, मान लीजिए तीसरा क्वेश्चन है यहाँ पे दादा भाई नौरोजी के धन के निकासी के सिद्धांत, तो इसमें से कुछ ऐसी चीज़ है जो यहाँ पे आप इसमें इसके थर्ड पार्ट में, नाइन्थ क्वेश्चन के थर्ड पार्ट में दादा भाई नौरोजी के राजनीतिक चिंतन पर, इसमें से आप आराम से लिख सकते हो क्योंकि उसमें भी होगा ये चीज़। इसमें फोर्थ क्वेश्चन देखिए फिर नाइन्थ में, निष्क्रिय प्रतिरोध पर गोखले के विचारों का। अब ऊपर ये सारे क्वेश्चन रिपीट होकर आ रहे हैं, आप कोई भी ऐसे क्वेश्चन कीजिएगा जो छोटे और बड़े दोनों से निकाल सको आप। फिफ्थ इसमें है, धर्म पर स्वामी विवेकानंद के विचारों का वर्णन कीजिए। अरविंद के व्यक्तिगत स्वतंत्रता संबंधी विचारों का वर्णन कीजिए। अगला है, लाला लाजपत राय की दो रचनाओं के नाम लिखिए, तो ये तो आपको जीवन परिचय में ही पता लग जाएगा। आठवां क्वेश्चन लास्ट, राष्ट्रवाद पर तिलक के विचारों के वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन आप मैक्सिमम ऐसा कीजिएगा, यहाँ पे आप चाहें तो इनमें से आप ले सकते हो। देखिए मैं आपको बताती हूँ, मैक्सिमम क्वेश्चंस ऐसे हैं यहाँ पे जिनको आप ऊपर वाले क्वेश्चन से उठा सकते हो बिल्कुल आराम से। यहाँ जैसे लिखोगे डिटेल में लिखोगे आप, उन्हीं के यहाँ से आप छांट कर इनमें से वही क्वेश्चन कीजिएगा जो आपने ऊपर अच्छे से किए हैं। यानी सोलह नंबर के साथ साथ आपको यहाँ पे दो दो नंबर के क्वेश्चन भी आराम से मिल जाएँगे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को, इस पेपर को इस तरह से अटैम्प्ट करेंगे तो वो ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आपको मिलेंगे, क्योंकि आपको ये पार्ट एरिया है जो भी अच्छे से आएगा उसी का शॉर्ट रूप यहाँ पे है। अब इसमें हम देखते हैं आगे, सेकंड question paper है यहाँ पे हमारा, ये भी सेम है आपका, लेकिन इसमें क्वेश्चन का पैटर्न जो है वो अलग है। अब यहाँ पे देखिए, सबसे पहले यहाँ सोलह सोलह नंबर के क्वेश्चंस दे रखे हैं। राजा राम मोहन राय के सामाजिक राजनीतिक विचारों की व्याख्या कीजिए। ये इंपॉर्टेंट, हर एक यूनिट से आपका एक क्वेश्चन आएगा और दूसरी यूनिट के साथ कंपैरिजन करेगा। कई बार एक यूनिट में से भी दो दे देते हैं, जैसे लाला लाजपत राय का था। तो इनको आप अच्छे से मेंटेन कीजिए, याद कीजिए बिल्कुल बहुत अच्छी तरीके से। स्वामी दयानंद और भारतीय राष्ट्रवाद साथ साथ चलते हैं। ये सिर्फ आपको थोड़ा डिफाइन करना, लिखना उसमें स्वामी दयानंद के सारे विचार, उनका थोड़ा सा जीवन परिचय। स्वामी विवेकानंद के स्वतंत्रता और प्रतिरोध के सिद्धांतों की विवेचना कीजिए।
अरविंद घोष की निष्क्रिय प्रतिरोध की अवधारणा का परीक्षण कीजिए। लाला लाजपत राय के स्वराज संबंधी विचारों की व्याख्या कीजिए। इसमें लिखना वही होता है, ये टाइटल आपको अलग से इसलिए दिए जाते हैं ताकि आप कंफ्यूज हों कि इस बात को हम पूरा ऐसे टाइप में कैसे लिखेंगे, तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन आपके बिल्कुल प्रिपेयर है, वीडियो देखिए और वहाँ से अच्छे से लर्न कीजिए। लाला लाजपत राय के स्वराज संबंधी विचारों की व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट है छठा क्वेश्चन, तिलक के प्रमुख राजनीतिक विचारों की व्याख्या कीजिए। नेक्स्ट, दादा भाई नौरोजी द्वारा प्रस्तुत धन के निकासी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट इसमें नाइन्थ क्वेश्चन जो कि आपका ऑब्जेक्टिव है। फर्स्ट इसमें देखिए, इसमें ये पैटर्न यहाँ पे चेंज हुआ है, तो दोनों तरीके से किसी भी तरीके से आया, आपको प्रिपेयर रहना है। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो यहाँ पे आर्य समाज की स्थापना आप किसका नाम लेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो ब्रह्म समाज का आप किस किसके अकॉर्डिंग नाम लेंगे, तो ये आप, आप आंसर जो भी इसमें से आपको लगता है आंसर उसको फिल कीजिएगा। ये क्वेश्चन आप बड़े क्वेश्चन में करेंगे तो वहाँ से लर्न हो जाएंगे। अरविंद घोष के किस महाकाव्य की, इन्होंने किस महाकाव्य की रचना की थी? गीता रहस्य, सावित्री, रामचरित, तो इनमें से भी आप आंसर छांटिएगा। गोपाल कृष्ण गोखले एक नेता थे, उदारवादी, क्रांतिकारी, उग्रवादी, ठीक है। दादा भाई नौरोजी एक नेता थे, किस मतलब इनके जो है दृष्टिकोण बताए गए हैं, उदारवादी थे, क्रांतिकारी थे या उग्रवादी थे। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन यहाँ पे इस दो पैटर्न में मिलेंगे, या तो आपके वो दो दो नंबर के क्वेश्चन के हिसाब से आएंगे या फिर ये पार्ट जो मैं आपको अभी बता रही हूँ इस तरीके से आएंगे। तो दोनों ही तरीके में आप अच्छे से तैयार रहिएगा। एमसीक्यू और जो छोटे क्वेश्चंस हैं उनमें कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता है, फ़र्क क्या है सिर्फ इतना है कि आपको यहाँ ऑप्शन नज़र आते हैं। तो दोस्तों इनमें एमसीक्यू में और दो दो नंबर के क्वेश्चंस में अंतर इतना ही है, यहाँ पे आपको थोड़े ऑप्शन ज़्यादा मिल जाते हैं और इनको आप अच्छे से हैं जो दिमाग लड़ाकर किसी तरीके से गैस करके, अच्छी गैस जो भी होती है, कई बार तुक्के फिट बैठ बैठ जाते हैं, तो यही इस हिसाब से आपको दिए गए हैं। लेकिन आपको प्रिपेयर दोनों तरीके से ही रहना है। आपको बिल्कुल शॉर्ट क्वेश्चन अच्छे से कर लेने हैं, साथ में एमसीक्यू अच्छे से कर लेने हैं, क्योंकि एटलीस्ट यहाँ से आठ नंबर आपके निकल ही जाएंगे, आठ सॉरी आठ क्वेश्चन यहाँ से निकल ही जाएंगे, और जिनके कि आपको पूरा एक सोलह नंबर का क्वेश्चन यहाँ से आसानी से होगा बिना मेहनत के। सिर्फ आपको क्या करना है, ये पहचान करनी है कि इस क्वेश्चन का क्या आंसर होता है।